bhartiya janta party ने बीते इकतालीस सालों में देश के हर राज्य तक अपनी पहुंच कायम की है और इसके लिए कई पीढ़ियां खप गईं। पीएम नरेंद्र मोदी ने BJP की इकतालीसवीं सालगिरह के मौके पर आज कार्यकर्ताओं को संबोधित कर कुछ बातें कही।
इस दौरान उन्होंने लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी का जिक्र करते हुए कहा कि ऐसे लोगों के आशीर्वाद से पार्टी आगे बढ़ी है। BJP के लिए हमेशा से यह मंत्र रहा है कि व्यक्ति से बड़ा दल और दल से बड़ा देश है। यह परंपरा श्यामा प्रसाद मुखर्जी से लेकर आज तक चली आ रही है। उनके विचारों की ही शक्ति है कि हम उनके सपने को पूरा कर पाए और जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटा पाए। इसी तरह अटल बिहारी वाजपेयी ने एक वोट से सरकार गिरना स्वीकार कर लिया, लेकिन पार्टी के मूल्यों से समझौता नहीं किया। इस दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने बीते सात सालों में केंद्र की अपनी सरकार की उपलब्धियां भी गिनाई। PM Modi ने कहा कि हमने पीएम किसान सम्मान निधि योजना और नए कृषि कानूनों के जरिए किसानों की स्थिति में सुधार किया है। BJP के कार्यकर्ताओं को समझना होगा कि आजकल गलत नैरेटिव गढ़ा जा रहा है। सीए से लेकर कृषि कानून तक गलत धारणाएं भी गढ़ी जा रही हैं। ये लोग अपनी पराजय को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं, तो वहीं कुछ लोग अपने राजनीतिक लाभ के लिए ऐसा कर रहे हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनकी BJP से जन्मजात दुश्मनी है। इन लोगों की फैलाए अफवाहों से हमारे कार्यकर्ताओं को सावधान रहना होगा और लोगों के बीच सही बात लेकर जाना होगा। उन्होंने कहा कि देश में कभी संविधान बदलने और कभी आरक्षण को खत्म करने की अफवाहें फैलाई जाती है।